हेलो बच्चों, हम देखते हैं कि किस तरह से तीन हिंसी अदद को एक हिंसी अदद से ज़रब किया जा सकता है। इससे पहले हमने देखा है कि हम दो हिंसी अदाद को एक हिंसी अदाद से किस तरह से ज़रब कर सकते हैं और दो हिंसी अदाद को दो हिंसी अदाद से कैसे ज़रब किया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि तीन हिंसी अदाद को किस तरह से ज़रब करना है। इसके लिए सबसे पहले हम एक मिसाल लेंगे। हम सबसे पहले 200 और 4 का ज़रब करेंगे। यहाँ पर जो 200 है, वो एक मुकम्मल तीन हिंसी अदद है। क्यों मुकम्मल है? क्योंकि इसके दोनों इकाई और दहाई के मकाम पर सिफर है। तो इसका जो ज़रब का अमल है, बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा ये जो चार है, इसको यहाँ पर सैकड़े के मकाम पर जो भी हिस्सा है, जैसे कि यहाँ पर दो है, ये दोनों का ज़रब कर देंगे। चार और दो का ज़रब कितना हो गया? आठ। अब यहाँ पर कितने सिफर हैं? दो सिफर। ये दो सिफर इसको लगा देंगे, है ना आसान? तो दो सौ और चार क्या होता है इनका ज़रब? इनका ज़रब होता है आठ सौ। अगर दो सौ की जगह पर एक सौ, तीन सौ, पाँच सौ होते तब भी हम सैकड़े वाले मकाम पर जो भी हिस्सा है उसका दिए हुए एक हिंसी अदद से ज़रब करते और चूंकि यहाँ पर दो सिफर हैं तो हम उसको दो सिफर लगा देंगे। तो ये हो गया हमारा तीन हिंसी अदद का, या फिर यूँ कहा जाए कि मुकम्मल तीन हिंसी अदद का एक हिंसी अदद से ज़रब। ठीक है, अब हम दूसरी मिसाल देखते हैं। दूसरी मिसाल में अब हम मुकम्मल तीन हिंसी अदद की बजाय कोई और तीन हिंसी अदद लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन सौ सैंसठ। तीन सौ सैंसठ को मैं यहाँ पर पाँच से ज़रब करूँगी। ज़रब करने के लिए वही हमारा पुराना अमल का हम इस्तेमाल करेंगे। या तो हम इसको यहाँ पर डायरेक्ट भी ज़रब कर सकते हैं या फिर हम इस तरह से इसका खाका भी बना सकते हैं। तो चलिए हम खाका बनाकर इसको ज़रब करते हैं। ज़रब करने के लिए ये जो खाका है, यहाँ पर हम इसका डायरेक्ट ज़रब देखेंगे। डायरेक्ट ज़रब के बजाय खाके का इस्तेमाल करके किस तरह से ज़रब किया जाता है, वो मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम पाँच, क्योंकि ये सिर्फ पाँच है तो ये इकाई के मकाम पर है, पाँच इकाई और सात इकाई का ज़रब करते हैं। पाँच सत्ते पैंतीस, लेकिन हम पूरा पैंतीस यहाँ पर लिखते हैं क्या? नहीं, पैंतीस का हम क्या लिखते हैं यहाँ पर? सिर्फ पाँच, क्योंकि ये जो तीन है ये तीन दहाई के मुकाम पर है, इसलिए ये हो जाएगा तीस, और ये तीस यानी कितना हो जाता है? तीन दहाई। तो हम यहाँ पर सिर्फ पैंतीस का पाँच इकाई लेंगे और ये जो तीन दहाई है यहाँ पर ये हासिल में चला जाएगा। अब हम फिर से पाँच और छः दहाई का ज़रब करते हैं। पाँच और छः दहाई का ज़रब किस तरह से किया जा सकता है हम देख चुके हैं। छः दहाई हम जानते हैं, छः दहाई यानी साठ। पाँच और साठ का ज़रब करना तो आसान है, जैसे हमने अभी किया था, पाँच छः के तीस, और ये जो एक सिफर है उसको लगा देंगे तो कितना आया ये? तीन सौ, या फिर यूँ कह लिया जाए कि ये हो गया हमारा तीन सैकड़ा। तो अब हमारा जो पाँच और छः दहाई का ज़रब है वो आएगा हमारा तीस दहाई या तीन सौ इकाई या तीन सैकड़ा। इसमें से हम चूंकि छः दहाई के मुकाम पर है, तीस दहाई को हम यहाँ पर हमारे जहन में रखते हैं। तो ये पाँच और छः का ज़रब आ गया तीस दहाई और ये हासिल का तीन, तो तीस और तीन मिलाकर कितना हो गया ये? तैंतीस दहाई। तो फिर से हम तैंतीस दहाई में से सिर्फ यहाँ पर जो दहाई के मुकाम पर तैंतीस है उसको लिखेंगे और ये जो बाकी के तीस दहाई हैं, तीस दहाई यानी कि तीन सैकड़ा, उसको फिर से यहाँ पर हासिल में दे देंगे। अब पाँच इकाई और तीन सैकड़े का ज़रब करेंगे। पाँच इकाई और तीन सैकड़े का हमने यहाँ पर ज़रब किया, कितना हो जाएगा ये? पंद्रह सैकड़ा। ठीक है, ये हो गया पंद्रह सैकड़ा और हासिल का तीन सैकड़ा, कुल मिलाकर कितना हो गया यहाँ पर? अठारह सैकड़ा। अब चूंकि आगे कुछ है नहीं तो हम यहाँ पर अठारह चूंगा तो लिख सकते हैं, यानी तीन सौ सैंसठ को अगर पाँच से ज़रब किया जाए तो हासिल ज़रब आएगा एक हज़ार आठ सौ पैंतीस। ये हो गई हमारी ज़रब जो कि हमने यहाँ पर डायरेक्ट की है। इसको हम खाके की मदद से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, हम एक और मिसाल देखते हैं।
अब हम तीसरी मिसाल देखते हैं, जिसमें हम 503 अब हम तीसरी मिसाल देखते हैं, जिसमें हम 503 और 6 का ज़रब करेंगे। यहाँ पर भी ज़रब हम उसी तरह से करेंगे, जिस तरह से दूसरी मिसाल को हल किया था। तो ठीक है, लिख देते हैं हम यहाँ पर 503 ज़रब छः। छः और तीन इकाई का ज़रब हो जाएगा हमारा अठारह इकाई या फिर अठारह इकाइयाँ। अठारह इकाइयाँ में से आठ इकाई हम यहाँ पर लिख देंगे और ये जो एक है उसको दहाई के मकाम पर हम हासिल में यहाँ पर दे देते हैं। अब छः और सिफर दहाई का ज़रब। हम जानते हैं कि किसी भी अदद को अगर सिफर से ज़रब किया जाए तो हासिल ज़रब क्या आता है हमारा सिफर ही आता है। इसका मतलब छः और सिफर का ज़रब आ गया सिफर दहाई। और एक जो हासिल का है उसको जमा कर लेंगे तो ये हो जाएगा एक दहाई। अब चूंकि दूसरा मकाम हमारा दहाई का है और यहाँ पर एक ही दहाई है तो आगे कुछ हासिल में नहीं जाएगा, हम इसे झुमका तो अठारह लिख सकते हैं। अब हम छः और पाँच सैकड़े का ज़रब करेंगे। हम जानते हैं छः और पाँच सैकड़े का ज़रब क्या आएगा? पाँच छः के तीस, या फिर छः और पाँच सैकड़े का ज़रब क्या आएगा? पाँच छः के तीस सैकड़ा। क्योंकि तीसरा मकाम यहाँ पर सैकड़े का है तो हम इसको तीस झुमका तो लिख सकते हैं। यानी पाँच सौ तीन और छः का ज़रब आएगा तीन हज़ार अठारह। इसी तरह की और मिसालें बच्चों से हल करवाएं और किस तरह से तीन हिंसी अदद और एक हिंसी अदद की ज़रब की जाती है, ये समझने में उनकी रहनुमाई करें।